Hello Friends, Welcome back to my channel, Snehah Mom Life Style So Friends, आज की वीडियो में हम जानेंगे Double Marker Test जो की Pregnancy में की जाने वाली एक one of the important blood test है So Friends, इस Double Marker Test तवारा आपको बचले के बारे में क्या-क्या पता चलता है और ये जो test है वो कब करनी चाहिए और इस test वारा आपको बेबी के बारे में क्या क्या पता चलता है इस सब की जानकारी आपको आज इस वीडियो से मिलने वाली है तो आज का ये वीडियो काफी informative होने वाला है तो आप इसको एंटक जरूर देखे अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप मेरे चानल पर नहीं हो तो मेरे चानल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए उसके लिए आप सब्सक्राइब के बटन पर फ्लीक करके बेल बटन दबाना मद भूले So friends, चलिए, स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो So हमको सबसे पहला कोशन यह आता है कि डबल मार्कर टेस्ट क्या है, क्यों के जाती है So friends, डबल मार्कर टेस्ट जो है वो एक computer software generated graphical test है इससे हमें बच्चे में होने वाले मांसिक तथा शारिजी विकलंता के बारे में बहुत थी early stage में मतलब first semester में ही पता करा सकते है लगा सकते है जैसे कि Trisomy 21 जो कि एक down syndrome का प्रकार है और Trisomy 18 जिसे adverse syndrome भी कहा जाता है जिसमें बच्चे के अंग ठिक से विक्सिस नहीं होते और Trisomy 13 जिसमें जिसे जेनिटिकल डिसॉर्डर की वज़े से बच्चे में पता यूं मतलब ओठ फटे हुए हो जाते है और मांसिक तोर पर भी वे बहुत ही कमजोर होते है यहां एक calculated risk बताती है यह सब होने की बच्चे में समभवना high risk और low risk क्या है यह सब इस double market test द्वारा हमको पता चलता है और साथी साथ question आता है कि double market test कब की जाती है और इस test को किन-किन महिलाओ को करवाना चाहिए यह test हमको 11-14 week के बीच में करवानी होती है यहां एक blood test है और यह test उन महिलाओ को करना ज़रूरी है यह करवानी चाहिए चिन की उम्र 30 से लेका 35 के अबाव होती है और अगर आपके pregnancy IVF होती है या आपके family में किसी को down syndrome या कोई weakland की बीमारी है या फिर आपका पहला बच्चा ही down syndrome है या फिर कोई chromosomal disorder है आपके पहले बच्ची को तो आपको second time के लिए भी यह test ज़रूर करवानी चाहिए साथी साथ अगर आपको insulin मतलब आपको diabetes की history है तो भी आपको यह test ज़रूर करवाना चाहिए और एक सवाल आता है कि double market test करवाने से हमको किन-किन बातों का ख्याल रखना चाहिए जब भी आप double market test करवाने चाहते हो तो आपको किन-किन बातों का ख्याल रखना चाहिए ताकि जो भी आपको report आए, reading आए, वो अच्छे से आए तो फ्रेंट, double market test एक blood test है जो कि आपको उसके लिए आपको कुछ बातों का ख्याल रखना है पर उसके लिए आपको अपनी LMP date, आपकी age और anti-scan report सही से बताना है तो फ्रेंट, यह जो double market test होती है उसके लिए वो आपकी जो anti-scan ultrasound होती है उसके साथ की जाती है तो यह ज़रूरी है कि आप पहले अपनी anti-scan ultrasound कराओ जो कि आपको भी 11-14 week के बिच में ही करनी है और उसके बाद आपकी यह test को इस double market test के साथ combine करके जो भी compromise method द्वारा reading आती है उस basis पे यह पताया लगा जाता है कि आपके बेबी में कुछ down syndrome जीसी या फिर प्रोमोजोमर डियस ओडर जीसी कोई बीमारिया तो नहीं है इसके लिए अगर आप double market test करना चाहते हो तो इसके साथ आप anti scan भी ultrasound कराओ और यह anti scan ultrasound क्या है इस पर भी मैंने अपने चानल पर detail में video बनाया है आप उसी check कर सकती हो आपको ज़रूर helpful लगेगी वो video उसका link में अपने description box या end screen में दे दूँगी यह combination होता है anti scan और double market test को साथी साथ जिसे की मैंने आपको कहा है यहाँ एक computer generated screening test है जहाँ पर आपकी age, LMP और anti scan report को 31 तोर पर measure करके final report सयार करते हैं यहाँ test सिर्फ calculated risk बताती है high risk है या low risk है और एक सवाल आता है अगर यह report positive आए तो क्या करें अगर यह report positive आती है तो डाक्टर आपको कुछ और भी test recommend कर सकते हैं जिसे की nift हो गया, amnosynthesis हो गया या और भी triple market test कुछ ऐसे test recommend कर सकते है अगर यह report high risk में आती है तो फिर भी friends अगर test positive आने का यह मतलब नहीं होता कि आपके बच्चे में 100% कुछ कमी है अगर इसके लिए आपको यह test है थोड़े costly होती है पर अगर आप करती हो जिसे ने प्रेमिन मों synthesis तो आपको 100% की surety हो जाएगी कि बच्चे में कोई disorder तो नहीं है और एक प्रशना आता है कि यह double marker test है उसका कीतना खर्च आता है यह जो double mark test है यह आपकी CT to CT vary करती है पर लगभग इसका average जो cost रहता है वह 2000 तक आता है जो की मुझे आई थी और यह blood test है इसके पहले मतलब यह करवाने से लगता है तो आप try करो कि आप जल्दी से जल्दी यह मतलब first image खतम होने से पहले ही आप यह test करा लो 11 weeks से लेकर 40 weeks के बीच में यह तो थी double marker test के बारे में आज की information I hope friends आपको पसंद आये होगी और साथी साथ मैंने अपने चानल पर ऐसे ही बहुत सारे test के वीडियो अप्लोड की है आप उसे भी देख सकते हैं वह जरूर आपको helpful लगेगी ऐसे ही informative वीडियो के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और करेश निहां मम स्टाइल and finally friends thank you so much for watching और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप अपना धान रखे Thank you so much